NDPS के एक मामले में जो कि साल 2015 में सामने आया था, इस दौरान भुलत से MLA सुखपाल सिंह खैरा को उनके निवास स्थान चंडीगढ़ से Punjab पुलिस ने उठाया है और साफ बात ये कही गई है सुखपाल खैरा की तरफ से कि ये पॉलिटिकल वैंडेटा के तहत हुआ है, क्योंकि अगर उस समय की बात की जाए तो सुखपाल खैरा कांग्रेस में नहीं थे बल्कि आम आदमी पार्टी के साथ चल रहे थे। पर अगर अब की बात की जाए तो जब आम आदमी पार्टी सत्ता में है तो सीधे तौर पर वो उन पर निशाने साध रहे हैं कि पॉलिटिकल वैंडेटा उनके साथ हुआ है। क्या सच में इस तरह से जो है ये राजनीति के शिकार हुए हैं सुखपाल सिंह खैरा या फिर बात कुछ और है? बातचीत करेंगे हमारे साथ इस मामले पर बात करने के लिए वकील हरसिमरन घुम्मन है, उनसे जानते हैं। घुम्मन जी, आपसे जानना चाहेंगे कि सुखपाल खैरा के ऊपर जब ये केस था तो उनका कहना था कि ये ऐसा नहीं है या उनको फंसाया जा रहा है और वो इस मामले में जो है आके जमानत भी लेकर आ जाते हैं। पर अब इतने साल बीत जाने के बाद जब आम आदमी पार्टी सत्ता में आ जाती है और सुखपाल खैरा अलग हो जाते हैं इस पार्टी से, तो उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है सेम उसी केस में।
मैं मैं बताना चाहता हूँ, बेसिकली ये गवर्नमेंट की तरफ से इनिशिएट किया हुआ एक्शन नहीं है। ये बेसिकली जब स्टार्ट होता है 2015 में, तब गवर्नमेंट थी अकाली दल की, उसके बाद कांग्रेस में इनका नाम आता है, फिर उसके बाद अभी प्रोसीडिंग वही वाली कंटिन्यू हो रही है। जो इतने साल का गैप जो आप बता रहे हो, वो साल का गैप किसी गवर्नमेंट ने या किसी एडमिनिस्ट्रेशन ने नहीं डाला हुआ, खुद सुखपाल खैरा ने डाला हुआ है। उन्होंने क्या किया, उनको पता था कि वो गिल्टी हैं। 2015 में जब एफआईआर होती, उनका एफआईआर में नाम नहीं था, तो वो हाई कोर्ट चले गए उसके खिलाफ। जब उनका नाम ही नहीं है तो वो क्यों गए? क्योंकि उनको अंदर से पता था कि गिल्टी, वो स्टे लेना चाहते थे, वो चाहते थे कि सीबीआई को इंक्वायरी मार्क हो जाए, टाइम निकल जाए। और साथ ही साथ मैं आगे देख रहा था कि गलत फैक्ट फीड किए जा रहे हैं कि इनका नाम 2015 में जिमनी नंबर पाँच, नौ तारीख तीसरा मंथ 2015, उस जिमनी में इनका नाम था बाकायदा, पर इनका इन्फ्लुएंस था, इनका नाम जो है वो मेन चलान में आने नहीं दिया। उसके बाद जो जज साहब थे फाजिलका कोर्ट के, उनके ध्यान में कुछ एविडेंसेस और प्लस वो जो केस डायरी थी जिसमें जिमनी नंबर पाँच का भी जिक्र है, तो उसके बेसिस पे इनको सम्मन किए थे। सम्मन नहीं थे, बेसिकली नॉन बेलेबल वारंट थे। ये भी फैक्ट गलत बता रहे हैं अभी। वो नॉन बेलेबल वारंट के अगेंस्ट ही चले गए हाई कोर्ट। हाई कोर्ट ने बोला कि पाकिस्तान के साथ क्रॉस बॉर्डर स्मगलिंग की बात है, smuggling not of only drugs, gold की, वेपन्स की, और this is a serious issue, तो इस पे आप नीचे जाके ट्रायल फेस करें, मतलब केस लड़ें जाके। तो इन्होंने केस लड़ने के बजाय सुप्रीम कोर्ट चले गए। सुप्रीम कोर्ट जाके इन्होंने उस आ, केस को पाँच साल डिले करने में कामयाब हो गए, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बन गया, तीन साल उसको लग गए, दो साल उनके डिसीजन को आने को लग गए। फिर उसके बाद गलत फैक्ट सुप्रीम कोर्ट में रख के इन्होंने एक पार्शियल रिलीफ ले लिया, जिसको ये बता रहे हैं कि मैं प्रॉपरली मतलब वहाँ से बरी हो गया, जबकि ये सारा कुछ झूठ है। और जो कुछ भी हो रहा है यहाँ पे आपके सामने सारे डॉक्यूमेंट्स पड़े हैं, डॉक्यूमेंट से आप देख सकते हो कि हर चीज़ जो कोर्ट ऑर्डर के साथ है उस पे प्रोसीडिंग चल रही है, ना कि कोई गवर्नमेंट से खुद की इनिशिएट की हुई।
कुछ डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो हम देखना ज़रूर चाहेंगे ताकि हम अपने दर्शकों को बता सकें कि बहुत सारी चीज़ें सामने आई हैं जो क्लेम की गई है। जिस तरह से उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट से ये जो मामला है वो क्वैश करवाया गया है, इसके अलावा उन्होंने ये भी बताया कि मेरा नाम जो है वो किसी भी डॉक्यूमेंट में नहीं आया है, तो इसे किस तरह से हम लोग देख सकते हैं?
देखिए जी, उन्होंने अगर क्वैश करवाया था तो ये ऑर्डर आप देख सकते हैं फाजिलका कोर्ट का है। इसमें लिखा हुआ है कि 319 का जो ऑर्डर है उससे प्रोसीडिंग कोई भी स्टार्ट हुई उसको हम क्वैश उसको हम ड्रॉप कर रहे हैं, पर स्टेट एजेंसी को कोई भी, चाहे सिट हो, कोई भी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी हो, उनको पूरी लिबर्टी है, अथॉरिटी है कि वो चलान पेश कर दें, जो इंक्वायरी करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। एक ऑर्डर ही, और ये ऑर्डर कोई ज़्यादा पुराना नहीं है, ये तेरह चार दो हज़ार तेईस मतलब इसी साल का है, फोर्थ मंथ का। और उसके बाद ये ऑर्डर आप देख सकते हो, अगर इनकी क्वैशिंग सारा कुछ ये बोल रहे हैं कि मैं तो बरी हो चुका हूँ, तो यहाँ पे ये ईडी की कोर्ट का है, मतलब उन्होंने ये बोला है कि all the ingredient of section three are fulfilled at the time of framing the charges, court has to see the prima facie case, there is sufficient material on file. जज बोल रहे हैं कि सफिशिएंट मटेरियल है, और ये पता कब का ऑर्डर है, इसी जो लास्ट मंथ, जो दस दिन पहले का ऑर्डर, दस दिन पहले। और उन्होंने बोला कि keeping in view of above mentioned facts and circumstances, application for the discharge of accused, मतलब सुखपाल खैरा को डिस्चार्ज करने की जो एप्लीकेशन है उसको हम डिस्मिस कर रहे हैं एंड डिस्पोज कर रहे हैं अकॉर्डिंगली। मतलब उन्होंने मना कर दिया कोर्ट उस केस को खारिज करने से। तो बेसिकली स्ट्रॉन्ग एविडेंसेस हैं। अभी भी जो भी परसेप्शन जो भी ये क्रिएट कर रहे हैं, बेसिकली पब्लिक को भी गुमराह कर रहे हैं। परसेप्शन विक्टिमाइजेशन की बनाने का इनका जो प्रोसीजर था वो आज से ऑलमोस्ट एक डेढ़ मंथ पहले से शुरू हो गया, जिसमें आप देख सकते हो, आप भी कवर करते हो और पॉलिटिकल लीडर्स हैं, कभी वो अपना मेयार जो अपना लेवल इतना नीचे नहीं गिराते जितना इन्होंने गिरा दिया। रीज़न यही था, इनको ये पता था कि इन पे कार्रवाई होनी थी, इनको इंटेल थी, तो इन्होंने स्पेशली मतलब just to blame on someone, और ब्लेम कोई ऐसे थोड़ा कि किसी पीएन पे कर देते या किसी ऑफिसर पे। उन्होंने देखा कि सबसे most powerful person in the state कौन है, वो सीएम है। सीएम वो भगवंत मान साहब की जगह कोई और भी होता तो ब्लेम उन पे लगाते कि लोगों में ये मैसेज आए कि इसने इतना खिलाफ बोल दिया उनके, तो वो मजबूर हो गए, तो उन्होंने एक्शन लिया। ये असली एक्शन नहीं है, जबकि ये सारा कुछ कोर्ट की प्रोसीडिंग के थ्रू ही चल रहा है। और उसके ऊपर आप अभी देखो कि ड्रामे की ये हद है कि मैं देख रहा था कि वहाँ पे फाजिलका कोर्ट के बाहर किसान बोल रहे, किसान जथेबंदियाँ आ गई हैं, किसान जथेबंदियाँ आके प्रोटेस्ट कर रही हैं सुखपाल खैरा के हक में। तो जो किसान, जो आपने वीडियो भी देखी होगी, तो किसान तो ये था, देखना दिस पर्सन, अगर ये किसान है तो ये कंपेनिंग क्यों कर रहा है कांग्रेस की इसी लास्ट इलेक्शन में? इलेक्शन तो किसान भी लड़े हैं अलग से, तो इसका मतलब है कि सारा कुछ एक फेक एजेंडा, एक फेक परसेप्शन बनाई जा रही है लोगों के मन में कि बाहर स्पेशली टू द एनआरआईज, क्योंकि जब भी ये जेल जाते हैं, लास्ट टाइम जेल गए थे, इनको पैसे गिरे थे बाहर से, इस बार भी जेल गए, इनको ये है कि इसको भी किसी तरीके से हम मतलब इसका बेनिफिट ले लें, कैश कर लें। आपने अभी देखा होगा कि जब इनका अरेस्ट हुआ है, ये बोल रहे धक्का हुआ। आपने एक चीज़ नोटिस की होगी कि वो डीएसपी को बैठने नहीं दे रहे थे अपनी गाड़ी में, मतलब इसको धक्का बोलते, धक्का तो बेचारे डीएसपी के साथ है, वो तो अपनी ड्यूटी कर रहा था। उसके बाद आपने ये भी देखा होगा कि इनके घर का माहौल कितना रिलैक्स चल रहा था कि सुबह जब अरेस्ट करने आए हैं तब इनके बेटे की हालत देखने वाली थी। जब प्रेस के सामने आए तो पूरा लिश्क पुश करके, अपनी दाढ़ी वाड़ी सेट करके, और इनफैक्ट ये भी कोर्ट में जाके देखा कैसे पेश हुए हैं, सुबह को क्या हालत थी, शाम को क्या थी। जो बंदा सच्ची में जिसके ऊपर कोई गलत इल्ज़ाम लगा हो ना, तो उसके बुरे हाल हुए होते हैं, उसको समझ नहीं आती है। ये इससे इनकी बॉडी लैंग्वेज से भी आप समझ सकते हो।
इसका मतलब ये किसी तरह का कोई पॉलिटिकल वैंडेटा नहीं है, क्योंकि ये भी देखने में आया कि जिस तरह से सुखपाल खैरा को अब कांग्रेस सपोर्ट कर रही है, नेशनल लेवल पर भी जो है वो इनके ऊपर बयान इस तरह से दिए जा रहे हैं, सारी लीडरशिप मिलने के लिए गई है जेल में पर मिला नहीं जा रहा, उसे किस तरह से देखते हैं?
देखिए मैम, तीन लीडर की बात करूँगा। सबसे पहले आ, आ, राजा वड़िंग की बात करते हैं। राजा वड़िंग ने बोला कि सच की आवाज़ है ये, सच की आवाज़ की ये वीडियो सुनो,
ਜਿਹੜਾ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣਾ ਕਿਰਦਾਰ ਸੰਭਾਲੇ। ਇਹਨੇ ਖਿੜਕੀਆਂ ਵਾਲੇ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਰਪੰਚ ਹੈ ਖੁਸ਼ਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ, ਉਹਦੇ ਸਕੇ ਭਰਾ ਭਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਇੱਕ 14 ਸਾਲ ਦੀ ਦਲਿਤ ਲੜਕੀ ਨਾਲ ਬਲਾਤਕਾਰ ਕੀਤਾ, ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਧੱਕਾ ਮਾਰ ਕੇ ਤੇ ਨਹਿਰ ਵਿੱਚ ਸੁੱਟਤਾ, ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਦਰਜ ਕਰਾਈ।
थोड़ी सी लंबी चली जाएगी। इसमें वो बोल रहे हैं कि उन्होंने एक तो ये धक्का किया राजा वड़िंग ने, उसके बाद ये बोल रहे हैं कि उन्होंने सिक्स एकड़ जो है ज़मीन है उस पर कब्जा कर रखा है। तो इसका मतलब अगर ये सच्ची आवाज़ है तो ये भी सच है, इसका जवाब दें। उसके बाद चरणजीत चन्नी, चरणजीत चन्नी बोल रहे हैं कि हम इसके साथ खड़े हैं, सारा कुछ मतलब हम मतलब इसके साथ हैं। तो चरणजीत चन्नी इसका जवाब दें, जिसमें चरणजीत चन्नी के खिलाफ बोल रहा है सुखपाल खैरा, वो ये बोल रहा है कि ये इसका जवाब दें। मैं एक वीडियो प्ले करूंगा आपके लिए, ये देखना कि ये माइनिंग कर करते हैं वो।
ਮੈਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਸ਼ੁਭਾ ਵਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹੋ ਔਰ ਚਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਚੰਨੀ ਦਾ ਰਿਕਾਰਡ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਜ਼ਿੰਦਾ ਸ਼ਹੀਦ ਇੱਕ ਪੀਰ ਬਾਬਾ ਦੀ ਮਜ਼ਾਰ ਹੈ ਨੂਰਪੁਰ ਬੇਦੀ ਦੇ ਵਿੱਚ 2016 ਚ
तो इसमें ना इसको आप प्लीज़ पूरा प्ले भी कर लें क्योंकि लंबी चले।
ਤੱਕ ਚਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਚੰਨੀ।
तो उनके खिलाफ बोल रहा है कि वो माइनिंग का काम करते हैं, तो मतलब अगर ये बुलंद आवाज़ है तो बुलंद आवाज़ मतलब ये भी सही होगा, तो इसका भी जवाब दे दें। तीसरा मैं नवजोत सिंह सिद्धू से पूछना चाहता हूँ कि उनका खुद का बेटा एडवोकेट है, उनका मेरे पास एक नंबर है, मैं उस पर उनको डेटा भेज रहा हूँ, अपना बेटा साथ में बिठाएं और उनसे पूछे कि ये सही है कि गलत है। उन्होंने गलत फैक्ट स्टेट करके लोगों को गुमराह नवजोत सिंह सिद्धू भी कर रहे हैं कि 2015 में सुखपाल खैरा का कहीं पे नाम नहीं था, मैं जिमनी का ऑर्डर भेज रहा हूँ, उसकी कॉपी की 15 में भी नाम था, सतारह में भी जो वो विटनेस दोबारा रिकॉल जो किए गए हैं वो किसी बेसिस पे किए गए हैं, ऐसे रैंडमली नहीं कर लिए गए, क्योंकि जज साहब ने देखा कि यार इसका बार बार नाम है जिमनी में तो इसको बुलाया क्यों नहीं, तो इसलिए दोबारा से रिकॉल उस बेसिस पे किए गए हैं। तो उसके बाद जो जो अपना नॉन बेलेबल वारंट भी इशू होता है, वो ये सम्मन बोल रहे हैं नवजोत सिंह सिद्धू, वो नॉन बेलेबल वारंट था जिसको उन्होंने हाई कोर्ट में चैलेंज किया। हाई कोर्ट ने कोई रिलीफ नहीं दिया, उन्होंने बोला कि इसको सम्मन में तब्दील करो, जाके केस लड़ सुखपाल खैरा, नीचे केस लड़। मैं अभी भी बोल रहा हूँ सुखपाल खैरा कहीं से स्टे ना ढूंढ, इधर उधर ना घूमो, जाके केस लड़ लो, उसमें क्या धक्का है भाई? क्योंकि अगर केस लड़ना है, केस कौन सा स्टेट एक तरफा लड़ जाएगी, वो तो जज के सामने, जज कोई गवर्नमेंट का पार्ट थोड़ी है, वो अपने प्रूफ रखेंगे, सुखपाल खैरा अपने रख के बच के घर आ जाए, मतलब जस्टिस की बात है, केस लड़े, बस सिंपल इस, इस बात पे बात खत्म होती है, ना किसी गवर्नमेंट का नाम ले, क्योंकि गवर्नमेंट का काम तो कहीं पे है ही नहीं। पुलिस ने अपना काम किया, पुलिस ने लेके कहीं बांग्लादेश थोड़ा ले गए उसको, या फिर उसको फांसी थोड़ा दे दी, लेके तो उसको कोर्ट में जाना है, कोर्ट में क्यों लेके जाना है? केस लड़ने के लिए, तो केस लड़े। अभी देखना ये क्या करेगा, कोई ना कोई बहाना ढूंढ के फिर से कोशिश करेगा कि केस डिले हो। जैसे वो ईडी की कोर्ट में इसने एक डिस्चार्ज की एप्लीकेशन के साथ ये लगा रखा था कि मैं बाहर जाना है, मुझे कोई बीमारी है, उसका इलाज करवाना है, तो कोर्ट ने उसको बोल दिया, पहले उन्होंने टू मंथ मांगे थे, बारह दिन की बोल दिया कि परमिशन दी विद कंडीशन सब्जेक्टेड टू कि तुम आके अपनी रिपोर्ट सबमिट करो कि तुम्हें डिजीज़ है भी कि मुंह से बोल रहे हो, और उसके बाद अपॉइंटमेंट जो लेनी चाहते हो अपॉइंटमेंट की कॉपी लाओ, वो हमारे सामने रखो तो जाओ। तो उसके बाद एक डेट डली, मतलब ऑलमोस्ट उनके पास आठ दिन थे वो कॉपी सबमिट करने के लिए, वो कोर्ट में पेश ही नहीं हुए। रीज़न बीइंग क्योंकि उसी कोर्ट में उनके खिलाफ चार्जेस फ्रेम होने थे ईडी की कोर्ट में, तो ना ये पेश हुए ना इनका वकील पेश हुआ। तो इंटेंशन आपको पता चल रही है कि गिल्टी है कहीं ना कहीं, अवॉइड करके बस दिन निकाल रहे हैं। और ब्लेम करने के लिए कोई बकरा ढूंढना है तो बकरा सबसे बढ़िया वो होता है जिसके पास पावर है कि लोग बिलीव कर लें ईजीली। पर सबसे ईजी क्या बिलीवेबल है कि ये बंदा बड़ा तगड़ा बंदा है, इसके खिलाफ मैं बोला था, इसने मेरे खिलाफ कार्रवाई ये करवा रहा है, जबकि रियलिटी वो बंदा नहीं है। रियलिटी कोर्ट ही काम कर रही है ऑल थ्रू। इन्होंने ये सक्सेसफुल रहे हैं कि 2017 में इनका ट्रायल चलना था, ये इतने में सक्सेसफुल रहे हैं कि इन्होंने छः साल उसको डिले करवा लिया, कभी सुप्रीम कोर्ट, कभी इधर डाल, कभी उधर डाल। ट्रायल लड़ेंगे तो सच्चाई पब्लिक के सामने आएगी और पब्लिक डिसाइड करे और कोर्ट डिसाइड करे बेसिकली।
एक चीज़ रोल आप हमें और समझाएंगे। आखिरी सवाल ये मैं लूँगी कि अभी पता लगा कि दोबारा से इस मामले में सिट बनाई गई जिसके तहत इनकी जो ये गिरफ्तारी है हुई है, तो उसकी क्या प्रोसीडिंग्स रही हैं, कौन-कौन उसमें शामिल था और वो किस तरह से जिसने वर्क किया और अ, ऐसा क्या हुआ कि अचानक आकर के सुखपाल खैरा को इस तरह से गिरफ्तार ही करना पड़ा?
मैम बात यह है कि जो सिट है बेसिकली, चलो because of the news only, मेरे को इन्फॉर्मेशन न्यूज़ से ही है जो है कि सिट के जो चीफ हैं वो स्वपन शर्मा हैं जो आईपीएस हैं, साथ में दो, एक एसपी, दो, दो एसपी और एक एसएसपी हैं। तो उन, उनकी जो सिट बनी है उसका आधार ये ऑर्डर है। ये मैं ऑर्डर दिखा रहा हूँ, ऑर्डर का डेट दिखा रहा हूँ, ये कोर्ट का ऑर्डर है, किसी गवर्नमेंट का ऑर्डर नहीं है। कोर्ट ऑर्डर पे सिट बनी है, तो वो सिट ने अपनी जो रिपोर्ट है वो बेसिकली इसलिए पेश करनी क्योंकि पेश तो करनी पड़ेगी, क्यों नहीं करेगी। और इन्वेस्टिगेशन, उसको पकड़ना, इन्वेस्टिगेशन के लिए वो आएगा तब होगा ना। और साथ में ये बड़ा क्लियरली एविडेंट है, एक तरफ वो बाहर जाने की मतलब कोशिश कर रहा है। एक जगह मैंने कहीं पे किसी प्रेस रिपोर्टर को ही सुना कि उसने अगर भागना होता तो पहले भाग जाता, भाग किस पे जाता, राशन कार्ड पे। कोर्ट में तो उसका पासपोर्ट जब्त कर रखा था कि आधार कार्ड पे भाग जाता। और अभी भी उसको जब पासपोर्ट उसका रिलीज़ भी किया, रिलीज़ का यही ऑर्डर है जिसमें सिट का उन्होंने परमिशन दे रखी है, उसमें ये नीचे लिखा है कि रिलीज़ कर दो इनके पासपोर्ट। अगर उनके पासपोर्ट रिलीज़ कर दो, ये पासपोर्ट होने के बजाय भी जाके तो दिखाते किसी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे, जब बोर्डिंग से पहले ना उतार लेते तो नाम बिठाते थे। क्योंकि
क्या इससे पहले बीच में उनको अ, बुलाया गया होगा या कोर्ट की तरफ से अ, जैसे डेट्स होती हैं, पेशियां होती हैं, तो उसके लिए बुलाया गया होगा, इसमें ये हो सकता है?
बिल्कुल देखो, हर चीज़ में उनको प्रॉपर हियरिंग हुई है, उनको मौका दिया है। इस केस में भी जो मैं अभी आपको अमेरिका कनाडा का ये जाने की कोशिश कर रहे थे, तो उसमें भी बेसिकली कोर्ट उनको बार बार बोल रही है कि जाओ, चार्जेस फ्रेम करवाने के लिए मेरे सामने पेश हो, अपने प्रूफ रख अपनी बीमारी के, आप अपना डिटेल जिस डॉक्टर के पास जाना चाहते हो उसकी अपॉइंटमेंट की कॉपी लेके आए। ये बेसिकली उस वहाँ पे ये बता रहे थे कि मैंने अपॉइंटमेंट लेने के लिए बाहर जाना है। अपॉइंटमेंट आप भी एक्सपर्ट हो, हम भी हैं, मोबाइल पड़ा सामने, अभी भी बताओ कहाँ की अपॉइंटमेंट चाहिए, मोबाइल पे मिल जाती है, you don't have to go there and get the appointment. और ये उस डेट के बाद ऑलमोस्ट आठ दिन और एक डेट भी डली है कोर्ट में। अगर इनकी इंटेंशन सही होती, अगर ये सच्चे होते तो उस दिन पेश होते, ना ये पेश हुए ना इनका वकील पेश हुआ। अरेस्ट तो इनकी उस डेट से तीन चार दिन बाद हुई है अरेस्ट।
यानी कि पेशियों पे ना जाने की वजह से बाद में इनको आखिर में जो है पुलिस को इस तरह से गिरफ्तार करना पड़ा।
ये देखो जी, ऑर्डर में लिखा हुआ है, this is basically kind of a warrant only, कि मतलब कोर्ट के बुलाने पे इनका ना एडवोकेट ना ये खुद पेश हुए, तो बेसिकली ये क्या बताता है? So they have to move, उनको इन्वेस्टिगेशन कर लें। मतलब आप चाहते हो कि हम दूर से investigation, that is not possible, you have to catch the criminal. और ये justice basically is not for the government, this justice is not for me और यू, ये जस्टिस उनके लिए है कि जिनके बच्चे गुरदेव सिंह देबी की नशा खा के मरे हैं, जो उसके नशे की लत में अभी भी जूझ रहे हैं, क्योंकि रीज़न ये है कि जो नशा करता है कल्ला वो विक्टिम नहीं है, विक्टिम पूरी फैमिली हो जाती है। तो ये बेसिकली जस्टिस उन माओं को हैं जिनके बच्चों का इन्होंने फ्यूचर ख़राब कर दिया और फैमिली का भी।
बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे हमारे साथ एडवोकेट हरसिमरन घुम्मन, जिन्होंने बहुत विस्तार से जानकारी दी है। सुखपाल खैरा वाला केस तो सभी ने देखा सुना कि किस तरह से उन्होंने और साथ ही साथ पूरी कांग्रेस की अगर बात की जाए तो सबने इसे बदलाखोरी की राजनीति बताया है। पर अगर इन एविडेंसेस की हम लोग बात करें जिस पर एडवोकेट घुम्मन ने बात की, तो वो सारे यही दर्शाते हैं कि एक पूर्ण तौर से कानूनी प्रक्रिया थी जिसको फॉलो किया जा रहा था। पर सुखपाल खैरा को जब पेशी के लिए बुलाया गया तो वो वहाँ पर नहीं पहुँचे, जिसके बाद कोर्ट के ऑर्डर हुए और उसके बाद उनकी इस तरह से गिरफ्तारी हुई है। फिलहाल बात की जाए सुखपाल खैरा की तो वो पुलिस रिमांड में हैं और अब देखना होगा कि आगे इस मामले में क्या रुख निकलकर सामने आता है। वीडियो जर्नलिस्ट बलजीत के साथ Khabrain Abhi Tak के लिए मोहाली से हरसिमरत।